इस बवंडर की रफ्तार 120 किमी प्रति घंटे रही। इस दौरान कई पेड़ और बिजली के खंभे धराशायी हो गए। कई जगह सड़कों पर और रेलवे ट्रैक पर पेड़ पौल गिरने से यातायात व्यवस्था ठप रही। राजस्थान और उत्तर प्रदेश में बुधवार को आए बवंडर ने जमकर तबाही मचाई। पिछले 24 घंटे में राजस्थान में 36 तो उत्तर प्रदेश में 45 लोगों की मौत हो गई, 140 से ज्यादा लोग जख्मी हुए हैं। राजस्थान सबसे ज्यादा 12 मौतें भरतपुर में। आपदा प्रबंधन के हेमंत कुमार गेरा ने बताया, राजस्थान में 3 जिले भरतपुर, धौलपुर और अलवर सबसे ज्यादा प्रभावित रहे। भरतपुर में 12, धौलपुर में 10 और अलवर में 4 मौतें हुईं। 100 से ज्यादा लोग जख्मी हुए। maanveer_mandrella on more video of super storm दूसरा मई 2018 bikaner superstorm storm dust storm desertstorm rajasthan india. Bikaner में 38 किमी घंटा की गति से चली आंधी चली। इस दौरान राज्य में 500 मीटर विजिबिलिटी रही। maanveer_mandrella super dust storm, bikaner weather duststorm duststorm @antares bikaner India super storm tornado desertstorm. Bikaner में 38 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी चल, जिससे पारा 45 डिग्री से गिरकर 35 डिग्री पर आ गया। जयपुर में आंधी गति 18 किलोमीटर प्रति घंटा रही। आंधी से दृश्यता 500 मीटर ही रही। जयपुर में पारा 42.7 डिग्री था, जो शाम को तेज हवाओं के कारण 8 डिग्री सेल्सियस कम हो गया। बुधवार को बूंदी के बाद जैसलमेर और कोटा का तापमान सबसे ज्यादा रहा। यहां 45 डिग्री सेल्सियस पारा दर्ज किया गया। वहीं पिलानी में 23.7 एमएम बारिश दर्ज की गई। वसुंधरा ने हर जरूरी मदद देने को कहा। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया ने हादसे में मारे गए लोगों के प्रति दुख जताया है और हर जरूरी मदद देने की बात कही है। वहीं हादसे में हुई मौतों के बाद कांग्रेस महासचिव ने अशोक गहलोत ने अपना जन्मदिन मनाने से इनकार कर दिया है। उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा असर आगरा में 36 मौतें। उत्तर प्रदेश में तेज आंधी और बारिश से 45 लोगों की मौत हो गई। आगरा में सबसे ज्यादा 36 लोगों की मौत हुई। वहीं बिजनौर में 3, सहारनपुर में 2 और बरेली, मुरादाबाद, चित्रकूट और रामपुर में एक से एक व्यक्ति की आंधी की चपेट में आने से मौत हुई है। 38 लोग जख्मी हुए। स्थानीय अधिकारियों ने सभी प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव कार्य पहुंचाने के निर्देश जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मरने वालों के परिवार को 4 लाख और घायलों को 50,000 मुआवजा देने का ऐलान किया है। दिल्ली में भी चली आंधी, पारा गिरा। राजधानी के आसपास चक्रवाती हवाओं का सिस्टम बनने से बुधवार शाम मौसम अचानक बदल गया। दिन भर तेज धूप के बाद शाम 5 बजे 60 किमी घंटे की रफ्तार से तेज आंधी चली। कुछ देर आंधी के बाद तेज बारिश हुई।
इसके कारण फिरोज शाह कोटला मैदान पर दिल्ली डेयर डेविल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच मैच भी देर से शुरू हुआ। आंधी बारिश से अधिकतम तापमान 38.3 डिग्री सेल्सियस से गिरकर 20.4 डिग्री सेल्सियस पर पहुँच गया। आंधी बारिश से करीब 26 जगह पेड़ और दीवार गिरने की सूचना मिली। इस दौरान कई जगह ट्रैफिक भी जाम रहा। इस कारण आते हैं बवंडर ज्यादातर रेगिस्तान भूमध्य रेखा के इर्द गिर्द है। इस क्षेत्र में वायुमंडलीय दबाव बहुत अधिक होता है। यह दबाव एक सीमा से अधिक होने पर ऊंचाई पर मौजूद ठंडी शुष्क हवा जमीन की तरफ आती है। सूरज की सीधी किरणें इसे बहुत गर्म कर देती हैं। हवा में नमी नहीं होने की वजह से बारिश नहीं होती। इससे धूल के कणों की आपस में पकड़ नहीं रह पाती है। ऐसे में ये हवा के साथ बहुत आसानी से ऊपर उठना शुरू कर देते हैं। हवा की रफ्तार 40 किलोमीटर से अधिक होने पर ये कण एक बवंडर का रूप धारण कर लेते हैं। बवंडर के साथ धूल के कण 10 से 50 फीट या इससे भी ज्यादा ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं।